हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गीता और मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ पोहा के क्रंची पकौड़ों की रेसिपी, जिसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बरसात का मौसम हो रहा है और खूब बारिश हो रही है, इसलिए मैंने आपके लिए बनाए हैं पोहा के क्रंची पकौड़े, जो कि आज मैंने अपने टी स्नैक में बनाए थे। मुझे बहुत ही टेस्टी लगे, इसलिए इनकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और comment कीजिएगा और मेरे चैनल Indian Bhoj को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।
तो दोस्तों, पोहा के पकोड़े बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बाउल पोहा। इसको हमें भिगो कर रखना है ताकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो इसमें मैं एक गिलास पानी डाल दूँगी और इसको एक दो मिनट के लिए भिगो कर रख दूँगी। ज़्यादा देर नहीं भिगोना है, सिर्फ एक या दो मिनट के लिए हमें इसे भिगोना है। और एक दो मिनट के बाद फिर हम इसको छान लेंगे। छानने के लिए कोई भी ऐसी छलनी ले लें और इसमें इसको पलट लें। एक गिलास पानी और डालकर इसको अच्छे से धुल लें ताकि ये बिल्कुल साफ़ हो जाए। अब इसको निचोड़ लें। पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही रखा रहने दें ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और ये अच्छे से सूख जाए। फिर हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। पोहा बिल्कुल अच्छे से सूख गया है और मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। दो से तीन हरी मिर्च बारीक काट कर डाल ली है मैंने। थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे बारीक बारीक काट कर। एक चम्मच जीरा डाल लूँगी मैं इसमें, जीरे के दाने, और एक चम्मच धनिया पाउडर मैंने डाल लिया है। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे, जैसे भी आप तीखा खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से। टेस्ट अनुसार नमक डाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच लिया है और तीन उबले हुए मीडियम साइज़ के मैंने आलू लिए हैं। आलू को आप चाहें तो ऐसे ही मैश कर लें या आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब मैं इनको हाथों से ऐसे ही मैश कर लूँगी और सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स करने तक मिला लूँगी। आलू को मैं अच्छे से फोड़ कर मैश कर ले रही हूँ। जैसा कि मैं मैंने बोला है कि आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसे हमें तब तक मिक्स करना है तब तक इसका पेस्ट लड्डू के जैसा बनने तक ना हो जाए। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब एक प्लेट ले लेंगे और चम्मच से थोड़ा सा मिक्सर हाथ पे लेकर उसके बॉल जैसे पकोड़े बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह के बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे। इसको आप कई शेप दे सकते हैं। दूसरा शेप मैं इसको आपको ओवल शेप देकर बताऊंगी, जिसको हम रोल्स बोलते हैं।
दोस्तों, आप इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ये रोल जैसा बन गया है। चाहे तो आप ऐसा बना सकते हैं। और तीसरा शेप भी मैं आपको इसका बनाकर बता देती हूँ। थोड़ा ज़्यादा जो मिक्सचर है वो लेना पड़ेगा हमें और इसको कटलेट की शेप हम इसको दे देंगे। इस तरह से, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं तो जो भी शेप आपको पसंद हो उस शेप के आप बना सकते हैं, चाहे तो गोल पकोड़े बनाएं या कटलेट बनाएं या फिर रोल्स बनाएं, जैसा भी आपको पसंद है वैसा आप बना सकते हैं। मैंने तीन शेप में आपको बनाकर दिखा दिया है, जैसा भी आपको अच्छा लगे आप बनाइए। यहाँ पर मैं छोटे बॉल की तरह बना रही हूँ और सभी बॉल्स में बनाकर तैयार कर लेती हूँ। इतने मिक्सचर में इतनी बॉल्स बनकर रेडी हो गई हैं। अब हमें इनको तलना है। तलने के लिए मैंने गैस पर तेल पहले से चढ़ा दिया था। तेल हमारा मीडियम गरम है। मीडियम गरम तेल में ही हमें इसको तलना है और गैस को हम लो मीडियम कर देंगे। इसको हमें धीरे धीरे पकाना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से कुक हो जाए, इसलिए हम इसे लो फ्लेम पर ही कुक करेंगे और इसमें छः से सात पकोड़े एक बार में डाल देंगे। जितना भी आपकी कढ़ाई में आ जाए आप उतना डाल सकते हैं। इस एक बार के पकोड़े बनने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है। डार्क ब्राउन होने तक हमें इनको तलना है। बीच बीच में अल्ट पलट के हम इनको तलते रहेंगे जब तक कि इनका कलर ब्राउन ना हो जाए। इस तरह से इनको चलाते रहिए बीच बीच में ताकि ये एक साइड से जले नहीं। ये देखिए पकोड़े अच्छे ब्राउन हो गए हैं। अब इनको टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो इनसे रिमूव हो जाए। इसमें पोहा होने के कारण ये बाहर से बहुत ही क्रंची और कुरकुरे बनते हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। इसी तरह बाकी के बचे हुए भी हम पकोड़े तल लेते हैं। इनको भी चार पाँच मिनट तक लगातार पकाते हुए टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। हमारे सभी पकोड़े बनकर तैयार हो गए हैं। गैस को बंद कर देंगे। दोस्तों, पकोड़े बनकर तैयार हैं। मैं एक पकोड़ा आपको दिखाती हूँ कितना क्रंची है बाहर से और आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। अंदर से बहुत सॉफ्ट है और बाहर की जो लेयर है वो पोहा की वजह से इतनी क्रंची और कुरकुरी हो जाती है ना कि उसको खाने में अलग ही टेस्ट आता है। ये देखिए, अंदर से एकदम सॉफ्ट है और बाहर से बहुत क्रंची है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी और आप भी बारिश के सीज़न में ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करेंगे और मुझे अपने फीडबैक ज़रूर बताएंगे।
तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.